नमस्कार दोस्तों, KABIL News में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, 23 और 24 दिसंबर को bihar ssc cgl का एग्जाम हुआ था और तीनों पेपर का, तीनों का जो पेपर था सोशल मीडिया पे काफी वायरल हुआ था। फिर भी सिर्फ एक ही शिफ्ट का एग्जाम रद्द किया गया और दो शिफ्ट का एग्जाम अभी भी रद्द होना बाकी है। और इसी मुद्दे पर हम बात करने के लिए navin sir के पास एक बार फिर से हाजिर हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
धन्यवाद। और जो भी छात्र देख रहे हैं उनको भी मेरे तरफ से नए साल की शुभकामनाएँ। और
अच्छा सर, जो bihar ssc cgl का एग्जाम हुआ सर, जब तीनों शिफ्ट का पेपर वायरल हुआ सोशल मीडिया पे, तो एक शिफ्ट का एग्जाम रद्द क्यों हुआ सर? आवाज को दबाने के लिए या छात्रों को सिर्फ लुभाने का कोशिश किया गया और फिर अपना काम निकालने वाला बात?
हमको लगता है कि वो भी एक शिफ्ट का रद्द नहीं होता अगर स्टूडेंट यूनाइट होकर के प्रोटेस्ट नहीं करते तो। आखिर स्टूडेंट इतना आवाज़ उठाए, प्लस स्टूडेंट को प्रमाण सारा देना पड़ा कि देखिए आपका ये क्वेश्चन वायरल हुआ है, इतने बजे से वायरल हुआ, सारा कुछ दिखाई, तो जाकर के आर्थिक अपराध इकाई उसको आगे बढ़ाई, तब जाकर के एक सीटिंग का रद्द हुआ। लेकिन एक ही सीटिंग का रद्द क्यों हो? क्योंकि जबकि उसका पुख्ता प्रमाण है कि 24 तारीख के को जो एग्जाम हुआ है उसका भी आप लगातार देख रहे हैं, और जो 23 तारीख के सेकेंड सीटिंग का भी जो वायरल हुआ है उसका भी प्रमाण उपलब्ध है। तो कहीं ना कहीं एक सीटिंग का रद्द करके ये आवाज़ को दबाने का प्रयास किया गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि स्टूडेंट एक ट्विटर कैंपेन के थ्रू, आप देखें कि एक ट्विटर कैंपेन भी हुआ था और लगभग साढ़े छः लाख स्टूडेंट ट्वीट किए थे। तो साढ़े छः लाख स्टूडेंट की आवाज़ को अगर आप इग्नोर कर रहे हैं तो ये भविष्य का भी बहुत अच्छा संकेत हम इसको नहीं मानते हैं।
अच्छा सर, 9 लाख फॉर्म भरा गया था सर, 9,15,000 के आसपास, जबकि 3 लाख लोगों का लगभग एग्जाम कैंसिल कर दिया गया। फिर भी 6.5 लाख ट्विटर कैंपेन में कैंसिल को लेकर मांग करना आपको नहीं लगता कि उम्मीद से ज्यादा है?
नहीं, बहुत ज़्यादा है उम्मीद से। और हमको लगता है कि ये सरकार <laughs> इतना इजी वे में पता नहीं क्यों नहीं बात समझ में आती है। जैसा कि आप देखे होंगे कि माननीय शिक्षा मंत्री का भी बयान, बड़ा बेतुका बयान उनका आया था और संभवतः बहुत सारे बच्चे उनका यूट्यूब पर इंटरव्यू भी देखे और बड़ा नाखुशी भी जाहिर कर रहे थे। तो इस सरकार से ऐसे हमको लगता है कि उम्मीद करना बेमानी होगा। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि कल 4 जनवरी को स्टूडेंट प्रोटेस्ट के मूड में पूरी तरीके से हैं, पहले से अनाउंस किया हुआ है कि पटना कॉलेज के फील्ड से हम लोग अपनी आवाज़ को बुलंद करेंगे, मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री जी के पास तक अपनी आवाज़ को पहुंचाएँगे। तो हम आपके माध्यम से सभी छात्रों से एक अपील करना चाहते हैं, चूँकि मांग 100% जायज़ है और इस मांग को गवर्नमेंट को ऐसे ही स्वीकार करके बाकी दोनों सीटिंग का भी एग्ज़ाम को कैंसिल करना चाहिए था। अगर नहीं करती है तो सत्य सत्य का साथ आप लोगों को निश्चित रूप से देनी चाहिए। और कल जो पटना कॉलेज से स्टार्ट होने वाला है ये प्रोटेस्ट, हम तो कहते हैं कि मैक्सिमम संख्या में आप लोग उपस्थित हो हो करके और पूरी तरीके से अहिंसात्मक तरीके से अपनी बात को संबंधित अधिकारी, संबंधित महकमे तक पहुंचाने का प्रयास करें और इसमें सभी छात्रों की भूमिका महती होगी। और इसके अलावा जो छात्र के को प्रतिनिधित्व करते हैं, यानी जो टीचर भी पढ़ाते हैं उन छात्रों को, उनको भी छात्रों को यूनाइट करके इस मुहिम में भाग लेने के लिए थोड़ा सा
लेकिन सर छात्रों का भी सर एक आरोप है कि हम लोग बार बार कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों के साथ जब कुछ होता है, आपको सर बोल रहे थे या दो चार टीचर जो सपोर्ट कर रहे हैं उनको बहुत धन्यवाद दे रहे थे, लेकिन कुछ बड़े टीचर भी हैं सर जो एकदम छात्र हित में कुछ बात ही नहीं करना चाहते।
हम उन पर टिप्पणी करना उचित नहीं समझते हैं, चूँकि सबका अपना सोच होता है, अपनी मजबूरियाँ होती है, पता नहीं क्या सोच और क्या मजबूरियाँ उनकी रही हैं, लेकिन चूँकि छात्र हैं तो टीचर हैं, हाँ, दोनों का अपने आप में एक अलग रिलेशन भी है और हमेशा से कोई भी टीचर हैं छात्र को बेहतर रास्ता दिखाने का प्रयास करते हैं या कोशिश करते हैं।
जी जी सर।
तो अभी के समय में बेहतर रास्ता क्या है हर किसी को समझ में आती है, तो इसलिए करके इससे पहले भी हम लगातार वीडियो बनाए थे, सोशल मीडिया पर भी एक्टिव होकर के मैक्सिमम छात्रों से हमेशा अपील इस इन बातों का करते रहते हैं कि स्टूडेंट के हित में जो भी बातें हैं उनका हम सपोर्ट करते हैं और आगे भी हम लगातार सपोर्ट करते रहेंगे और ज़रूरत महसूस हुआ तो निश्चित रूप से छात्रों के बीच भी हम चले जाएंगे, उसमें हमको थोड़ा सा भी संशय नहीं है।
अच्छा सर, लगता है कल का जो आंदोलन होगा, अहिंसित अहिंसात्मक आंदोलन की बात हो रही है, लेकिन कल का जो आंदोलन होगा उससे भी सरकार कुछ सुनेगी सर, उम्मीद है कुछ?
आप देखेंगे कि पक्ष हो या विपक्ष हो, जो भी छात्रों के शुभचिंतक हैं, इस बात तो को लगातार उठाते रहे हैं और लगातार उठा रहे हैं और सरकार तक अपनी बातों को पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं कि इन छात्रों के हित में उचित फैसला गवर्नमेंट को ले लेनी चाहिए और अगर नहीं ले रही है तो ये इन छात्रों का दुर्भाग्य और बिहार का दुर्भाग्य है, हम तो यही कहना चाहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, छात्र हित में इतनी बात करने के लिए।
धन्यवाद आप।